तो बात करते हैं क्या एज लिमिट होनी चाहिए इस पोस्ट के लिए आपकी आइज लिमिट बैंक जूनियर असिस्टेंट के लिए आपकी एज लिमिट 31 जनवरी दो हज़र चौबिस तक वेलकम बाक तो आप लूटिस अकाडमी चानल आज मैं आप सभी के लिए एक न्यू लोटिफिकेशन के साथ आई हूँ जिनकी हाली में एक्जाम डेट रिलीज हुई है कब आपको वे एक्जाम जाके देना है तब उसके पॉर्म्स निकले थे उसके बार में चलिए डालते हैं एक नज़र जैसे कि आप देख सकते हैं आइट बी आई बैंक लिमिटिट की तरफ से यह जो पोस्ट है वो जूनियर असिस्टन्ट मानेचर की है आइट बी आई इसी के साथ इनकी लास्ट डेट थी 26 फरवरी दोवरजार चॉविस 26 दोवरजार चॉविस लास्ट पे पेमिंट डेट पी थी आप उस पे को किस तरीके से कौन-कौन से मूच से पे कर सकते थे डेविट कार्ड, क्रेडिक कार्ड, कैश कार्ड, एर चलान, मोबाई इन बैंकिंग, इन पेस, इसी के साथ साथ एक्जाम डेट इसकी 17 मार्च 2024 है आपका एडमिट कार्ड रिलीज हो चुका है 8 मार्च 2024 हो आप अपने एडमिट कार्ड को डांगलोड कर सकते हैं इसी के साथ आप ये भी देख सकते हैं आपका सेंटर कहां पर हैं उनकी जो भी इसी के साथ इसकी क्या एडमिट करते हैं इसी के साथ इसकी क्या अप्लिकेशन पी थी जनरल ओबीसी एडमिट के लिए 1,000 स्ट फिजिकल हंडिकेप के लिए 200 रुपीज किसी भी जॉब के फॉर्म को अप्लाइ करने के लिए इंपोर्टन चीज ये होती है कि आप उसमें है या नहीं है और एज फैक्टर सबसे जादा इंपोर्टन रोल प्ले करता है तो बात करते हैं क्या एज लिमिट होनी चाहिए इस पोस्ट के लिए आपकी आइड बैंक जूनियर असिस्टेंट के लिए आपकी एज लिमिट 31 जनवरी 2024 तक मिनिमम 20 साल माक्सिमम 25 साल और आ ठीक है अब इसमें कुल कितनी वेकेंसी निकली है उसके बार में एक नजर डालते हैं कुल 500 वेकेंसी हैं ये जैसे कि आप देख सकते हैं जिन भी इंट्रस्टेट कांटी रेट्स ने इस फॉर्म को फिल किया है उनके लिए अल्द वेरी बैस्ट क्योंका एड्मिक कार्ड हो चुका है उसे डाउंलूड करें अपने सेंटर को चेक करें कहां पर आपका सेंटर है इसी के साथ अपने एक्जाम को देने के लिए जाए और वेरी बैस्ट उनके एक्जाम के लिए आई हो मेरी जो वीडियो है आपको यूसफुल लगी हो छोटी सी शॉर्ड डेटियर कि मैंने आपको प्रोवाइट करें है यूही प्लूटिस अकाडमी के साथ बने रहे जोडे रहे थांक यू